sunk cost का धोखा। देखिए, मुझे भी पता है और आपको भी पता है कि हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, एवरेजिंग नहीं करनी चाहिए। उसके बाद भी ये बात भी मुझे भी और आपको दोनों को पता है कि हम स्टॉप लॉस कई बार नहीं लगाते और एवरेजिंग भी कई बार करते हैं। देखिए, अभी तक क्या था, मैंने सिर्फ एक कंसेप्ट आपको बताया था, आपने सिर्फ सुना था या किसी ने भी आपको बताया था, आपने सिर्फ सुना था। अभी तक आपने उसके पीछे की साइकोलॉजी की एक्चुअली ऐसा होता क्यों है वो अभी तक डिटेल में नहीं समझा था। आज के इस वीडियो में हम आपकी साइकोलॉजिकल लेवल पे जाके कंप्लीट आप और हम इंटरेक्ट करने वाले हैं इस वीडियो में और साइकोलॉजिकल लेवल पे जाके समझने वाले हैं कि आखिरकार हम एवरेजिंग करते ही क्यों हैं, स्टॉप लॉस लगाते ही क्यों हैं, क्या ये सिर्फ equity मार्केट में होता है या इसके अलावा रियल लाइफ में भी हम ऐसा ही कुछ करते हैं। डिटेल में समझेंगे हम आज के इस वीडियो में। इससे पहले हमने एक लॉस अवर्जन का वीडियो बनाया था, वो वीडियो अगर नहीं देखा है ना तो मैंने ऊपर आई बटन पे रखा है, उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा। ये उस वीडियो का सेकंड पार्ट है और इस वीडियो के एंड तक मैं सिंपल आपसे पांच क्वेश्चंस पूछूंगा। चार से पांच क्वेश्चंस के बेसिस में आपको खुद को पता चल जाएगा कि हम क्यों, क्या और कैसे करते हैं और क्या हमें एक्चुअली करना चाहिए। जब एक बार हम साइकोलॉजिकल लेवल पे चीजें समझ लेंगे तो आगे एक्चुअली अप्लाई करना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा इजी हो जाएगा। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B. Open for all Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको लगे यूजफुल तो आप टेलीग्राम पे जाके invest Aaj For Kal सर्च करेंगे तो आपको ये open for all Telegram channel मिल जाएगा, जिसमें 70,000 से ज्यादा मेंबर्स पार्ट बन चुके हैं। आपको भी लगे यूजफुल तो आप इस चैनल का पार्ट बन सकते हैं। काफी एडिशनल इंफॉर्मेशन हम यहाँ पे फॉर एजुकेशन पर्पस डालते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन, जो आप सभी की साइकोलॉजी पे जाके आपको एक्चुअल आंसर आप खुद ही दे देंगे। इतना इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमें साइकोलॉजी में जाके समझना पड़ेगा, रियल लाइफ एग्जांपल से लेने की कोशिश करते हैं। दो सिनेरियो मैं आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूं, जो भी आप चूज करें कमेंट करिएगा सिनेरियो वन में आपने कौन सा ऑप्शन चूज किया और सिनेरियो टू में आपने कौन सा ऑप्शन चूज किया। सबसे पहले सिनेरियो वन की बात करते हैं। सपोज करते हैं कि आप मुंबई में रह रहे हैं, आईपीएल का मैच चल रहा है वानखेड़े स्टेडियम में, आप बोरीवली में रहते हैं। आपके पास वहां की मतलब मैच की दो फ्री टिकट्स मिल गई है अपनी ऑफिस की तरफ से। आज के दिन का मैच है, रात में आठ बजे मैच होने वाला है। पांच बजे आप देखते हैं कि काफी ज्यादा बारिश चल रही है, इतना मूसलाधार बारिश चल रही है मुंबई में। आप में से जो भी मुंबई रहते हैं आप जानते हैं मुंबई की बारिश क्या होती है। आपको पता चलता है कि इतनी भयंकर बारिश चल रही है कि बड़ी दिक्कतें होने वाली है। मैच अगले तीन घंटे में आप बाय कार जाने वाले थे, रफली आप बोरीवली से वानखेड़े स्टेडियम पहुंचने में ऑलमोस्ट एक घंटा सवा घंटा के आसपास लगता है। अब बिकॉज बारिश हो रही है, काफी ज्यादा ट्रैफिक होने वाला है, काफी ज्यादा दिक्कतें होने वाली है। आपको पता है कि आपको स्टेडियम पहुंचने में रफली लगभग दो घंटे से भी ऊपर हो सकता है, ढाई से तीन घंटा भी लग जाए। आप क्या करेंगे? आपके पास मैच की दो फ्री टिकट मिली है ऑफिस से, मैच है अभी आठ बजे और पांच बजे बहुत बारिश हो रही है। आपका क्या डिसीजन होगा? सिनेरियो वन में कमेंट जरूर कर दीजिएगा। अब बात करते हैं सिनेरियो टू की।
सिनेरियो टू में क्या हुआ है, वापस से सेम मैच है, बारिश हो रही है, सब कुछ चीजें एज इट इज है, सिर्फ इतनी सी चीज चेंज हुई है कि आपने ना कॉस्ट पे करी है टिकट की, मतलब आपने चार हजार रुपए पर टिकट का पे किया है, टोटल आठ हजार रुपए का आपने पेमेंट ऑलरेडी कर दिया है, बारिश आ रही है और सारी चीजें सेम है। अब आप क्या करेंगे, क्या आप मैच देखने जाएंगे या आप मैच देखने नहीं जाएंगे? कमेंट करके जरूर बताइएगा ताकि यहां से हम आपकी साइकोलॉजी को और आगे डिटेल में समझ पाएंगे। अब चलते हैं आगे के पार्ट पे। जब ये सेम एक्सपीरियंस काफी सारे लोगों पे किया गया था और उनसे उनके आंसर पूछे गए थे, एक्चुअल जेन्युइन जेन्युइन आंसर है, ऐसा नहीं कि आप जस्ट साइकोलॉजिकल लेवल को पढ़ते हुए अपने आंसर को मैनिपुलेट करने की कोशिश करें। अगर एक्चुअल आंसर पूछे गए तो ये देखा गया कि काफी ज्यादा लोग, बल्कि मेजॉरिटी लोग फर्स्ट केस में जब फ्री टिकट थी ना, उस समय तो उनको पता चला कि यार अगर हम गए मैच देखने, हो सकता है हमारी कार खराब हो जाए, हो सकता है हमारी खुद की तबीयत खराब हो जाए, क्योंकि मैच का चलते वक्त भी अगर बारिश रही तो हम भीग जाए, तबीयत खराब हो जाए। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट उन्हें बहुत ज्यादा लगी और उन्होंने मैच देखना अवॉइड किया। लेकिन सेकंड केस में क्योंकि उनकी कॉस्ट लग चुकी थी, इसीलिए मेजॉरिटी लोग मैच देखने गए थे, इवन आफ्टर नोइंग कि हमें कितनी ज्यादा कॉस्ट बेयर करनी पड़ सकती है। आप सभी जानते हैं मुंबई की बारिश में गाड़ियों का कितना बुरा हाल हो सकता है, बट क्योंकि हम ऑलरेडी कमिटमेंट कर चुके थे आठ हजार रुपए दे के, इसीलिए हम उस कमिटमेंट को पूरा करने जरूर जाते हैं। इसे क्या बोलते हैं, देखिए ये सिर्फ ये एक एग्जाम्पल था, सिर्फ ये एक एग्जाम्पल नहीं और बहुत सारे मैं आप, एग्जाम्पल आपके सामने रख दूंगा। जब भी हमारे पास पुराना कमिटमेंट रहता है, उस कमिटमेंट को पूरा करने के लिए हमारा ईगो फोर्स करता है कि हम ओवर कमिट और आगे कर जाए। और एग्जाम्पल लेके देखते हैं, हम सभी को पता है एक मूवी आई थी शानदार, हम देखने गए थे, पहले पंद्रह मिनट में ही पता चल गया था हमें कि ये मूवी में शानदार जैसा कुछ भी नहीं है, बट क्योंकि टिकट के पैसे हमने दे दिए थे, कितने लोगों ने वो पूरी मूवी देखी थी? I am sure काफी लोगों ने देखी होगी। वैसे ही होता है हम सभी के साथ। ये एक ऐसा नहीं है कि सिर्फ equity share market में होता है कि जब हम कमिट कर जाते हैं हम, हम एवरेजिंग करने लग जाते हैं या फिर स्टॉप लॉस को भूल जाते हैं। हमारे साथ लाइफ में सब जगह होता है। आप ही बताइए ना, पंद्रह मिनट में हमें मूवी का पता चल गया था कि यार ये अच्छी नहीं होने वाली, फिर भी पूरी देखी because cost involve थी। हम समझ पा रहे होंगे। और एक, एक और एग्जाम्पल देते हैं, अब equity share market का एग्जाम्पल लेते हैं। एक शेयर था जो बेहतरीन stock था, पास्ट परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, ऐसे सेक्टर से था बहुत अच्छा चल रहा था, हमने पर्सनली वो बाय किया। फिर एक एक्सपर्ट ने आके हमें बोला या फिर आपके फाइनेंशियल एडवाइजर ने आके आपसे बोला ये शेयर भी अब बहुत परफॉर्म कर चुका है, यहाँ पे अब कुछ रिवर्सल की अपॉर्चुनिटी लग रही है और लग रहा है कि थोड़ा सा ये रिवर्स कर सकता है। हमारा फर्स्ट रिएक्शन क्या होता है, अच्छा रिवर्स करेगा तब तो मैं और बाय करूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी सौ शेयर बाय कर रखे हैं, अगर ये टूटेगा तो मैं और बाय करूंगा। फिर जब आपका फाइनेंशियल एडवाइजर आपको समझाने की कोशिश करता है ये रिवर्सल होगा मेरे दोस्त, यहाँ पे ये सीधा टूट सकता है, हम कहेंगे अरे नहीं नहीं ये शेयर बहुत अच्छा है, मैं एवरेजिंग करते जाऊंगा एक पर्टिकुलर लेवल तक ताकि मेरी कॉस्ट नीचे आते जाए, क्योंकि मुझे पता है पास्ट में इस शेयर ने मुझे बहुत अच्छे रिटर्न दिया है, पास्ट को देख के मैंने इस शेयर में इन्वेस्ट भी कर दिया है, अब मैं तो इसमें लगा ही रहूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक अमाउंट इन्वेस्ट कर चुका है।
क्या ये हमारे साथ नहीं होता है? I am very sure हम सभी के साथ होता है। ये आज जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, ये सेकंड पार्ट है लॉस अवर्जन का, जिसे हम बोलते हैं संक कॉस्ट का धोखा। मतलब जो पुरानी कॉस्ट आप ऑलरेडी बियर कर चुके हैं उसे बचाने के लिए या तो हम Averaging करते या फिर हमारे स्टॉप लॉस को नीचे लाने के लिए Averaging करने की कोशिश करते, क्योंकि हमारा पुराना इन्वेस्टमेंट हो चुका होता है। आप समझ पा रहे होंगे मैं आपसे आज क्या बात करने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें हमें एक चीज समझने की जरूरत है, वो ये कि हमें हर सिचुएशन में, चाहे वो मूवी की सिचुएशन हो, चाहे हमारे इन्वेस्टमेंट की सिचुएशन हो, चाहे हमारी मैच देखने जाना या ना जाने की सिचुएशन हो, तीनों जगह हमारे पास या लाइफ में हर समय हमारे पास ऑप्शन होता है कि हमने जो कमिटमेंट कर दिया है उसको रोके और आगे के लिए हमारे लिए क्या अच्छा या क्या बुरा है उसको सोच के डिसीजन ले। बट because हमारे दिमाग में पुरानी कॉस्ट दिमाग में चलती रहती है, हमारे आगे का डिसीजन हमारे पुरानी कॉस्ट के बेसिस पे इन्फ्लुएंस होता रहता है। यही होता है sunk कॉस्ट का धोखा, जो हमें ध्यान रखना चाहिए। आप इसमें से कुछ लोग आर्ग्यू करने की कोशिश करेंगे कि सर कई बार हमारे बेनिफिट में भी होता है। वो कैसे होता है ना बेनिफिट में? सपोज कीजिए कि आपने अपनी जिम की फीस पे कर दी है, ईयरली फीस पे कर दी है, फिर आप कुछ भी करके पूरे साल जिम जाने की कोशिश करते हैं और कई बार वो हमारे लिए फायदेमंद भी हो जाता है। I accept कि ये कई जगह हमारे लिए फायदेमंद भी हो जाता है, बट एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जितनी जगह फायदेमंद होता है उससे ज्यादा जगह हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, स्पेशली investing लाइफ में तो प्रॉब्लम क्रिएट करता ही करता है। इस चीज को हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप भी लॉस अवर्जन का या sunk कॉस्ट का शिकार है तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले तो आप Averaging करने की कोशिश करेंगे। सेकंड आप ये करेंगे कि आप अपने स्टॉप लॉस पे कभी मेंटेन ही नहीं रखेंगे। ये दो कैरेक्टरिस्टिक आपके पास बहुत ज्यादा होने वाली है। और क्या आप इसके एक्चुअली शिकार है भी या नहीं, या आपको क्या करना चाहिए, मैं सिंपल आपको चार से पांच क्वेश्चन पूछने वाला हूं, आपका जवाब आपके पास अपने आप मिल जाएगा। इससे पहले कि हम फाइनल कंक्लूजन पर जाए इस वीडियो के, अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जीरोधा जो इंडिया का नंबर वन स्टॉक ब्रोकर है उसका डीमैट अकाउंट ओपनिंग लिंक भी है, उससे के साथ साथ प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस भी है। आपको लगे यूजफुल तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डीमैट खुला के प्राइवेट चैनल का पार्ट बन सकते हैं। वहां पे हम काफी एडिशनल इंफॉर्मेशन और perks देने की कोशिश करते हैं। उसके अलावा अगर आपको चाहिए और यूजफुल लगे तो ज्वाइन बटन membership भी कंसिडर कर सकते हैं। हम काफी एजुकेशन रिलेटेड मटेरियल मेंबर्स को थ्रू आउट देने की कोशिश करते हैं, हमारे लिए यूजफुल हो सकता है। जितना कमिटमेंट किया है उससे काफी ज्यादा समझाने की कोशिश करते हैं, आपको लगे यूजफुल तो आप कंसिडर कर सकते हैं। अब फाइनली चलते हैं इस चीज पे कि क्या एक्चुअली आप sunk कॉस्ट का धोखा या लॉस्ट अवर्जन के शिकार है भी या नहीं, ये आपको सिंपल क्वेश्चन से पता चल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आप खुद से पूछ के देखिए, क्या आपका मेजॉरिटी इन्वेस्टमेंट फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट्स में है इस डर के कि स्टॉक्स में, equity में, प्रॉपर्टी में, गोल्ड में फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा है, इसीलिए हम किसी और एसेट क्लास में invest भी नहीं करेंगे? यह है पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन, क्या आपके पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक्स है जो, देखिए आपका पोर्टफोलियो ऐसा कुछ बना हुआ है कि दो से तीन stock तो ग्रीन है, मतलब अच्छा रिटर्न्स दे रहे हैं, और जब हम लॉसेस देखने जाते हैं, लूजर्स देखने जाते हैं तो लिस्ट खत्म ही नहीं होती। क्या ऐसा आपका पोर्टफोलियो बना हुआ है? सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर ऐसा सेकंड पॉइंट से रिलेटेड थर्ड पॉइंट होगा, क्या आप प्रॉफिट बहुत जल्दी बुक कर लेते हैं और लॉस जब बुक करने की बारी आती है आपके पोर्टफोलियो में आपसे लॉस बुक होता ही नहीं है? थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है, ये आपके लिए थोड़ा सा अलग क्वेश्चन होने वाला है। क्या आप किसी भी stock में जब भी आपने कोई पोजीशन बनाई, हल्का सा प्राइस टूटे, समझो आपने डेढ़ सौ रुपए में लिया, 145 आते ही क्या आप एग्जिट करने की सोचते हो और बहुत ज्यादा डर जाते हो? मतलब हल्का सा करेक्शन होते ही, देखिए स्टॉप लॉस रखना जरूरी है, बट स्टॉप लॉस का लेवल होना जरूरी है। ऐसा नहीं है कि हम आधा परसेंट का स्टॉप लॉस रख रहे हैं, एक परसेंट का, दो परसेंट का स्टॉप लॉस, एटलीस्ट तीन से पांच परसेंट का इवन शॉर्ट टर्म पोर्टफोलियो में हमारे पास स्टॉप लॉस होना जरूरी है। क्या ऐसा होता है कि आप दो दो रुपए के प्राइस गिरते ही आपकी रातों की नींद और दिन का चैन खराब हो जाता है? आपको सोचना पड़ेगा। ये फोर्थ क्वेश्चन है। और फिफ्थ क्वेश्चन और फाइनल सबसे टेम्पटिंग क्वेश्चन ये है, क्या आप अपने फ्यूचर डिसीजन, पास्ट डिसीजन के बेसिस में, पास्ट डिसीजन के बेसिस में जो आपका ईगो हमारे बीच में आता है, क्या उसके बेसिस पे हम लेते हैं? सोचना जरूरी है। अगर इन पांचों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन का भी आंसर यस है, सो आपको एक बार वापस अपने पोर्टफोलियो को लेके बैठना चाहिए, एक बार इंडिपेंडेंट थॉट लेके सोचना चाहिए and as an independent person सोचना चाहिए कि मैं मेरा पोर्टफोलियो कैसे स्ट्रक्चर करूं। इमोशंस हमें अपनी लाइफ में, हमारे पोर्टफोलियो में कम करने होंगे और लॉजिक से काम ज्यादा करने होंगे। अब इस सीरीज में हम ऐसे ही कुछ वीडियोस रेगुलरली लाते रहेंगे। अभी तक हम इस वीडियो सीरीज में जो हम स्पेशली आपके साइकोलॉजी के रिलेटेड वीडियोस बना रहे हैं, लॉस एवर्शन का कंसेप्ट कवर कर लिया है, sunk कॉस्ट का धोखा को कवर कर लिया है, इन धोखे की वजह से क्या पांच दिक्कतें या क्या पांच क्वेश्चंस हमें पूछने चाहिए उसे कवर कर लिया है। इसी को हम स्टेप बाय स्टेप आगे ले जाते जाएंगे और इन दी एंड आपको पता चलेगा कि कंप्लीट पिक्चर साइकोलॉजिकल लेवल पे आपके साथ काम हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर, मैं नहीं कह रहा कि आप ज्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सिर्फ पांच दोस्तों के साथ या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना मत भूलिएगा। उसी के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो ऐसा ही कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक happy investing and I will see you very soon. अपनी साइकोलॉजी लेवल पे काम करके उसे इंप्रूव करना हमेशा चालू रखिएगा। Happy investing and happy trading.